हेलो class9, देखिए मैंने कुछ छोटा सा एक नोट बनाया है इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पे जो कि आपके Climate चैप्टर से रिलेटेड है। और इसमें मैंने सबसे पहले difference between Climate and weather बताया है, जिसमें Climate है it refers to the sum total of the weather condition and variation over large area for a long period of time more than 30 years. इसको कहते हैं Climate. और वेदर क्या होता है? Weather refers to the state of atmosphere over an area at an any point of time. For example, in a single day weather may change, like in the morning there will be sunshine, but in afternoon it may rain और it will, it will become cloudy. ठीक है, तो ये तो हुआ डिफरेंस Climate और वेदर का। इसके अलावा जो चीज़ आपको याद रखनी चाहिए वो है factor responsible for weather and Climate. Weather और Climate में के लिए कौन-कौन से फैक्टर होते हैं? तो element of weather and Climate are same. जो वेदर और Climate के लिए जो फैक्टर्स या एलिमेंट्स होते हैं वो सेम होते हैं। वो कौन-कौन से होते हैं? Temperature, atmospheric pressure, wind, humidity and precipitation. इस तरह के क्वेश्चन एमसीक्यू में बहुत रहे होते हैं। उसके बाद लू क्या होता है? लू और व्हाट इज़ लू, ऐसे आपसे पूछा जा सकता है। आ, तो क्या होता है लू? Striking feature of the hot weather season in the loo is the loo. It is strong gusty hot dry winds blowing during the day, uh, over uh, the north and northwestern India. Sometime it may blow till late evening. Direct exposure to these winds may prove fatal. ये क्या होता है? गर्मी के दिनों में बहती है, जिसको हम लू बोलते हैं। ये ख़ास तौर पे नॉर्थ और नॉर्थ, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में लू देखने को मिलता है। और इस ये क्या होता है, ये दिन भर तो बहती ही है, कभी-कभी देर शाम तक भी बहती है। और अगर आप इसके चपेट में आ गए तो ये कई बार लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। उसके बाद काल बैसाखी, ये क्या होता है? The hot weather season is also a season for localized thunderstorm. क्या होता है? And associated with violent winds, torrential downpour and often accompanied by hail. काल बैसाखी कहते हैं ये हॉट वेदर कंडीशन जब हॉट वेदर सीज़न होता है तब आता है। और इस सीज़न में क्या होता है, सिर्फ उसी एरिया में, पूरे एरिया में नहीं, थंडरस्टॉर्म या तूफ़ानी बारिश होती है और कई बार तेज़ हवाएं भी चलती हैं, बारिश तो होती ही है, और इसके अलावा कई बार ओले भी गिरते हैं। ये अक्सर गर्मी के दिनों में होता है। उसके बाद क्या होता है? Mango shower. मैंगो शावर क्या होता है? Toward the close of the summer season pre monsoon showers are common specially in Kerala and Karnataka. Mango shower क्या होता है? ये होता है जब समर सीजन ख़त्म होने वाला होता है तो मानसून आता है, प्री मानसून, प्री मानसून के पहले की हल्की सी बारिश होती है।
जो कि ख़ास तौर पे केरला और कर्नाटका में होती है। और इससे क्या होता है कि जो आम लगे होते हैं इन इलाकों में, केरला और कर्नाटका में, और इसको पकने में मदद करता है वो। इसलिए ये help in early ripening of mango and therefore it is called mango shower. यही कारण है कि इनको मैंगो शावर्स कहा जाता है, क्योंकि ये आम को पकने में मदद करते हैं। अक्टूबर हीट, अक्टूबर हीट क्या होता है? The month of October November form a period of transition from hot rainy season to dry winter season. जब अक्टूबर और नवंबर का महीना आता है तो क्या होता है, मौसम में बदलाव शुरू हो जाता है और रेनी सीज़न ख़त्म हो जाता है। तब क्या होता है, मिट्टी थोड़ी गीली भी रहती है और इससे क्या होता है, अब सूखा ठंड का मौसम आ जाता है। आपको पता ही है, बार बार मैंने आपको बताया है कि जब विंटर सीज़न होता है तो क्या हवा बिल्कुल सूखा रहता है। इसके कारण क्या होता है, हम हम अपने चेहरे पर, अपनी स्किन के ऊपर भी बहुत सूखापन महसूस करते हैं। इसलिए अक्सर आप आप ध्यान देते होंगे कि विंटर सीज़न में शरीर में तेल या क्रीम वगैरह लगाया जाता है ताकि उस सूखापन को दूर किया जा सके, है ना। तो ये ड्राई विंटर सीज़न आ जाता है। The retreat of monsoon is marked by clear sky. जो बरसात होती है, बाद बरसात के बादल वो ख़त्म हो जाते हैं, आसमान बिल्कुल साफ़ हो जाता है। यही कारण है कि थोड़ा टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है और इसकी वजह से जब टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो क्या होता है, वाइल नाइट शाम और सुबह बिल्कुल ठंडा और अच्छा होता है, हम अच्छा महसूस करते हैं, है ना। But as the temperature remain high, चूँकि दिन में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, इसकी वजह से क्या होता है, और ह्यूमिड ज़मीन गीली होती है तो स्वाभाविक है ह्यूमिडिटी हवा में ज़्यादा होती है। यही कारण है कि कई बार हम बहुत बेचैनी दिन के समय में काफ़ी बेचैनी महसूस करते हैं और इस गर, ये जो गर्मी के कारण जो हमें बेचैनी दिन में महसूस होती है, इसको अक्टूबर हीट कहा जाता है। ठीक है, तो और भी ऐसे टर्म हैं जिसको मैं देखूंगी चैप्टर में तो आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। और साथ ही साथ बैक एक्सरसाइज में एमसीक्यू है तो आप लोगों ने उसको तो कर ही लिया होगा। साथ ही साथ क्या है कि आप आप और एक्स्ट्रा एमसीक्यू भी कीजिए। मैं अगर चैप्टर का एमसीक्यू बना पाऊँगी तो वो भी बनाकर इसमें वीडियो बनाकर मैं उसमें डाल दूँगी या जितनी जल्दी हो सके। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much. और ये सब चीज़ें आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा ताकि एग्ज़ाम के समय पढ़ने में आपको आसानी हो। Thank you very much.